रेसल मैनिया 33 के बड़े इवेंट का हम सब इंतजार कर रही है जो 2 अप्रेल को होने वाला है जैसा की हम सब जानते है कि 1985 के बाद से रेसल मैनिया WWE का सबसे बड़ा इवेट होता है ये साल में एक बार होता है हमेशा कमपनी को ये चिंता रहती है कि इसे किस तरीके से बड़ा बनाना है क्या कुछ नया किया जाए कि इवेंट सफल साबित हो एक वेबसाइट के अनुसार फ्लोरिडा में स्थित के एंपिंड वर्ल स्टेडियम में कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो चुका है हाला कि इस स्टेडियम में पहली बार रैसलमेनिया का आयोजन नहीं हो रहा है इस से पहले रैसलमेनिया 24 भी इसी स्टेडियम में हो चुकी है अगले हफते तक ये कंस्ट्रक्शन का काम जारी रहेगा अगले हफते के अंक में ये काम खत्म हो जाएगा जिसके बाद 2 अप्रेल को यहाँ पर इस बड़े इवेंट का आयोजन होगा DTN News की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसे ही लेटिस्ट और इंट्रेस्टिंग न्यूज के लिए